Hello student, welcome to Ashish classes PCM PCB। बच्चों आज हम लोग पढ़ेंगे क्लास ट्वेल्व केमिस्ट्री में कुछ प्रीवियस ईयर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि हमारे क्लास ट्वेल्थ बोर्ड एग्जाम में कई बार रिपीट हुए हैं और आने वाले बोर्ड एग्जाम्स के लिए ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। इससे पहले हम कई लेक्चर में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को डिस्कस कर चुके हैं। उन, अगर आपने इससे पहले वाले लेक्चर नहीं देखे तो उनको जाकर देखिए। और इन प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने के बाद आप गारंटेड अपने बोर्ड एग्जाम में हंड्रेड परसेंट मार्क्स लाएंगे केमिस्ट्री में। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं प्रीवियस ईयर केमिस्ट्री के PYQ क्वेश्चन। ठीक है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कॉपी पेन लेके बैठिएगा, नोट कर लीजिएगा इनको। तो सबसे पहले क्वेश्चन की बात करते हैं, how will you obtain mono, how will you obtain, obtain monobromobenzene, monobromobenzene from aniline. Aniline से आप मोनोब्रोमोबेंजीन कैसे बनाएंगे? तो इसका आंसर देखते हैं। यहाँ पर आंसर की बात करते हैं कि when aniline dissolve are suspended in cold aqueous mineral acid and treated with sodium nitrate, a di, diazonium salt is form. ठीक है, डाइएजोनियम सॉल्ट क्या होगा, बनेगा। This diazo salt on treatment with, फिर जो डाई एजो सॉल्ट बनेगा उसको हम ट्रीटमेंट करेंगे किसके बाद, क्यूप्रस ब्रोमाइड के साथ। और क्यूप्रस ब्रोमाइड के साथ जब हम इसकी, अ, रिएक्शन कराएंगे तो ये क्या बनाएगा, गिब्स मोनोब्रोमोबेंजीन बनेगा। ठीक है, आइए समझते हैं रिएक्शन के माध्यम से। तो देखो यहाँ पर सबसे पहले क्या होगा, एनिलीन होगा। क्या होगा, ये है एनिलीन, एनिलीन। ठीक है, अब देखो एनिलीन डिजॉल्व इन डिजॉल्व या फिर suspended in cold, cold aqueous mineral acid. तो यहाँ पर हम क्या करेंगे कि जो एनिलीन होगा उसको कोल्ड एक्वस मिनरल एसिड में डिजॉल्व करेंगे और डिजॉल्व करने के बाद में and treated with sodium nitrate, और सोडियम नाइट्रेट के बाद साथ में हम क्या करेंगे, इसको ट्रीट करेंगे या रिएक्शन कराएंगे। ठीक है, तो जब ये रिएक्शन कराएंगे तो यहाँ पर क्या होगा, दो सौ तिहत्तर यानी two seventy three to two seventy eight kelvin temperature पर तो जो प्रोडक्ट बनेगा बच्चों, वो प्रोडक्ट बनेगा बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड। क्या बना, बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड बना। अब जो बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड बनेगा उस बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड की हम रिएक्शन किससे कराएंगे, क्यूप्रस ब्रोमाइड के साथ। तो जब हम क्यूप्रस ब्रोमाइड के साथ रिएक्शन करेंगे तो यहाँ पर जो प्रोडक्ट बनेगा वो बनेगा मोनो ब्रोमो बेंजीन। क्या बनेगा, मोनो ब्रोमो बेंजीन बनेगा और नाइट्रोजन अलग हो जाएगा।
तो पहला क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा, और ये क्वेश्चन यही हमारा क्या है, very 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 important में जाएगा, ठीक है। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यानी इसको आप वेरी वेरी इंपॉर्टेंट में रखिएगा और इसको कॉपी पेन लेकर के नोट कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड की ओर चलते हैं। How is chlorobenzene halogenate in presence of halogen carrier, write related equation. ठीक, तो चलते हैं भाई। देखो हम क्या करेंगे कि क्लोरोबेंजीन, क्वेश्चन क्या है, how is chlorobenzene halogenate, ठीक है, and in the presence of halogen carrier. चलो भाई देखते हैं यहाँ पर। तो सबसे पहले ये हमारे पास क्लोरोबेंजीन गिवन है हमें। अब हम इस क्लोरोबेंजीन को हैलोजनेट कराएंगे या इसका हैलोजिनेशन कराएंगे, तो यहाँ पर हम क्लोरीन के साथ इसका रिएक्शन कराएंगे, ठीक है। और यहाँ पर क्या होगा, एक हमारे पास प्रेजेंस में हैलोजन कैरियर होगा जो A L C L three है। तो देखो ये जब इसकी प्रेजेंस में A L C L three की प्रेजेंस में जो हमारा क्या होगा, क्लोरोबेंजीन है, क्लोरीन के साथ रिएक्शन करके दो यहाँ पर ये कंपाउंड बनाएगा, ठीक है। दो स्ट्रक्चर आपको दिख रहे हैं। तो जो पहला स्ट्रक्चर दिख रहा है उसको बोलेंगे ortho di bromobenzene, ortho di bromobenzene. और जो सेकंड स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है इसको बोलेंगे पैरा डाई, पैरा डाई क्लोरोबेंजीन। क्या हो जाएगा, पैरा डाई क्लोरोबेंजीन, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन आपका अभी 2023 जो पिछला board exam हुआ था उसमें आपका पूछा गया क्वेश्चन, ठीक है। तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा। और अगर कोई आपको डाउट होता है तो आप कमेंट करके बताइए, और कमेंट करके जब आप बताएंगे तो मैं उसका आपको सोल्यूशन दूंगा। आगे देखिएगा, थर्ड क्वेश्चन जाता है बच्चों, हाउ फ्रियॉन 12, ठीक है, फ्रियॉन 12 इज प्रिपेयर्ड। फ्रियॉन 12 को कैसे प्रिपेयर्ड करते हैं, और आगे देखिएगा what is its effect on atmosphere, और एटमॉस्फेयर पर इसका इफेक्ट क्या होगा, ठीक है। चलिए हम देखते हैं। तो देखो हम, अ, फ्रियॉन 12 कैसे बनाते हैं। तो बच्चों इसमें क्या होगा, C C L four carbon tetrachloride की रिएक्शन हम लोग कराएंगे एस बी एफ थ्री के साथ में, in presence of S B C L three, जो कि एक कैटलिस्ट का वर्क करेगा, ठीक है। तो जब carbon tetrachloride S B F three के साथ S B C L five catalyst की प्रेजेंस में रिएक्शन करेगा, प्रेजेंस में रिएक्शन करेगा, so the product is form freon 12। So हमारा जो प्रोडक्ट बनेगा वो कौन सा बनेगा, वो बनेगा फ्रियॉन 12। क्या बनेगा बच्चों, फ्रियॉन 12 बनेगा। एंड Two S B C L three अलग से बन जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से हम फ्रियॉन 12 बना सकते हैं। अब बच्चों फ्रियॉन का इफेक्ट एटमॉस्फेयर पर कैसा पड़ता है, तो फ्रियॉन गैस जैसे कि आप जानते हो कि जो हमारी ओजोन लेयर है उस ओजोन लेयर को डैमेज करने का काम करती है, ठीक है। तो डिस्टर्ब नेचुरल ओजोन बैलेंस, जो हमारा ओजोन बैलेंस होता है नेचुरल, है ना, उसको ये क्या करती है, डिस्टर्ब करती है, यानी कहीं ना कहीं ये ओजोन लेयर को डिस्ट्रॉय करती है। ओके, समझ में आया होगा। ये भी आपका प्रीवियस 2023 में जो पूछा गया BOARD EXAM में क्वेश्चन है वहीं से है, ठीक है। इसको मोस्ट इंपॉर्टेंट में रख लीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक है, क्वेश्चन है। ओके, और क्वेश्चन नंबर 4 की ओर चलते हैं। How will you convert chlorobenzene into following, ठीक है, हम क्लोरोबेंजीन को फॉलोइंग में कैसे कन्वर्ट करेंगे। जैसे क्लोरोबेंजीन से बेंजीन बनाना, कैसे बनाएंगे क्लोरोबेंजीन से बेंजीन, तो हम क्या करेंगे यहाँ पर क्लोरोबेंजीन का रिडक्शन करा देंगे, ठीक है, और NaOH और निकिल एलॉय की प्रेजेंस में। तो यहाँ पर जो स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है वो क्या बन गया बच्चों, ये बन गया आपका बेंजीन बन गया, समझ में आया होगा। उसके बाद में हम बच्चों बात करेंगे फिनॉल कैसे बनाएंगे क्लोरोबेंजीन से। तो क्लोरोबेंजीन से फिनॉल बनाने के लिए हम क्या करेंगे कि क्लोरोबेंजीन को मोल्टेन NaOH की प्रेजेंस में 300 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर जब रिएक्शन करेगा तो यहाँ पर बनेगा, ये जो प्रोडक्ट आपको दिख रहा है ये बनेगा सोडियम फिनॉक्साइड आयन। क्या बन गया ये, सोडियम फिनॉक्साइड आयन बन गया। और सोडियम फिनॉक्साइड आयन की डाइल्यूट H two S C L के साथ, डाइल्यूट लेंगे, याद रखिएगा, डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ में जब हम रिएक्शन कराएंगे तो यहाँ पर जो प्रोडक्ट बनेगा वो होगा हमारा फिनॉल, ठीक है, क्या होगा, फिनॉल, और क्या बनेगा, NaOH, ठीक है। तो इस तरीके से हम क्लोरोबेंजीन से फिनॉल बना सकते हैं। आगे हम नेक्स्ट रिएक्शन की बात करते हैं टोलुइन। अब टोलुइन क्लोरोबेंजीन से कैसे बनाएंगे, तो क्लोरोबेंजीन की रिएक्शन हम लोग मेथिल क्लोराइड के साथ कराएंगे। Chlorobenzene reacted with methyl chloride in presence of ether, ठीक है। तो जब रिएक्शन करेगा तो ये बन जाएगा यहाँ पर टोलुइन, क्या बना, टोलुइन बन जाएगा, और ये सॉल्ट NaCl अलग हो जाएगा, ठीक है, समझ में आया होगा, है ना। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट हैं जितने भी प्रीवियस, और बहुत ही बड़ा लेक्चर मैं नहीं लेता हूँ, सिर्फ 10 से 12 या 15 मिनट का लेक्चर होता है जिसमें हम कुछ ही, अ, रे-, डेली का डेली 4 से 5 क्वेश्चन ही डिस्कस करते हैं। आपके BOARD EXAM तक मैं सारे क्वेश्चन जितने भी PREVIOUSYEARQUESTION आए हैं वो सभी मैं क्वेश्चन आपको डिस्कस करवा दूंगा। छोटा वीडियो इसलिए बनाता हूँ क्योंकि आज आप छोटा वीडियो जितना चार क्वेश्चन दिए गए उन चार क्वेश्चन को आप ताकि, अ, अच्छे से तैयार करें, नोट कर सकें और आपके लिए ये बेनिफिशियल हो, ठीक है। तो इससे पहले अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा, बेल बेल आइकन को प्रेस करिएगा जिससे सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे और हर एक नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे, ठीक है। क्लास टेंथ और ट्वेल्थ की जो मैथ्स की क्लास हो रही है जिसमें most expected previousyearquestions है वो शाम को आठ चालीस से होती है। तो आप सभी लोग अगर मैथ्स से हैं तो मैथ की लाइव क्लास चलती है, उसमें आप शाम को आठ चालीस पर आएँ क्लास में, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you for this class.